अरे अरे अरे, दिवाली आ रही है, इसका मतलब ढेर सारा मिठाइयाँ खाने का त्यौहार आ गया है। दिवाली में बहुत ही मिलावटी मिठाइयाँ मिलती हैं, इसलिए मैं आपके लिए लेकर आई हूँ शुद्ध kaju katli मिठाई, यानी kaju के barfi, वो भी कम खर्च में। तो देर नहीं करते हैं, चलिए शुरू करते हैं बनाना। hello everyone, मैं ankita singh आज आपका अपने चैनल में स्वागत करती हूँ। तो हम घर पर बनाएंगे kaju katli, वो भी कम खर्च में, कम समय में। तो देखिए इसके लिए क्या लगेंगे। तो मैंने यहाँ पे 250 ग्राम kaju लिए हैं। कप की बात करें तो एक कप। मैं आपको लास्ट में ढेर सारा प्रिकॉशन दूंगी, यानी आपको किन किन बातों का ध्यान रखना है, इसलिए आप पूरा देखिएगा और सुनिएगा भी कि किस बातों का ध्यान रखना है। तो मैं अब kaju को ग्राइंडर जार में डाल लूँगी और इसको पीस लूँगी। और ये देखिए इसका ये पेस्ट रेडी है, चाहे तो आप इसको छान भी सकते हैं। तो अब क्या किया मैंने कि एक पैन लिया, उसमें एक कप पानी डाला यानी 250 ग्राम, और 250 ग्राम चीनी भी डाल दूँगी। जितना मैंने kaju लिया उतना पानी ली और उतना ही चीनी ली। आपको मेजरिंग का पूरा ध्यान रखना है, तभी आपका जो कतली की कंसिस्टेंसी है वो अच्छी बनेगी। तो आपको ये चाशनी नहीं बनानी है, सिर्फ पानी और चीनी घुल जाने तक इसको पकाना है। तो अब मैंने जो ये kaju के पेस्ट तैयार किए थे ना, उसको डालूंगी। आपका पेस्ट अगर इस तरह से हो ना तो आप बिल्कुल टेंशन मत लीजिएगा कि आपके kaju katli बेकार बनेंगे। आप धीरे धीरे बस लो फ्लेम पर इसको प्रेस करते हुए पकाइए। kaju katli बनाने के लिए 15 से 18 मिनट लग जाते हैं लो फ्लेम पर। तो ये देखिए मैं चमचा की मदद से धीरे धीरे इसको प्रेस करते हुए पका रही हूँ। अब आप देख सकते हैं कि ये कितने अच्छे से मैश हो चुका है। अब मैं धीरे धीरे इसको चलाते हुए कंटिन्यू चलाऊंगी मैं इसको, ताकि ये जो मिठाई है ना वो अच्छे से जमे। आप लोग का क्या होता है कि मिठाई जमता नहीं है, तो आप मेन क्या होता है कि आप लोग इसको चलाते नहीं हो अच्छे से, और मिठाई बनाने का मतलब इसको बहुत चलाया जाता है। आप देख सकते हैं शुरू में आपने देखा था कि कितने सारे लम्स थे, बट अब वो सब ख़त्म हो गए हैं, बस हल्का फुल्का है, वो भी आगे जाके एकदम ख़त्म हो जाएंगे। बस आपको कंटिन्यू चलाना है। मिठाई बनाने का मतलब मेहनत का काम, और मिठाई तो जल्दी बिल्कुल नहीं बनती है। तो आप ये कभी मत सोचिएगा कि मिठाई बहुत जल्दी बन जाती है, वो भी kaju katli, इसमें थोड़ी मेहनत तो है ही। तो आप घर पे इसको शुद्ध तरीके से बना सकते हैं। अब आप क्या करेंगे कि इसको चलाते रहिए बस। गैस का फ्लेम लो ही रखिएगा, हाई मत करिएगा, वरना जो ये है ना वो जमेगी नहीं और आपकी ये जो स्ट्रेचनेस आ जाती है ना मिठाई में, वैसी हो जाएगी। फिर आप यहाँ पे डाल दीजिए एक चम्मच ghee, या आप 2 चम्मच भी डाल सकते हैं। इससे क्या होता है ना कि मिठाई में शाइनिंग आती है और खाने में स्वाद भी बहुत अच्छा लगता है, घर का शुद्ध मिठाई। तो अब आप इसको भी मिक्स कर लेंगे और धीरे-धीरे चलाते रहेंगे। आप देख सकते हैं कि ये किस तरह से अब कढ़ाई से अलग हो रहे हैं मिठाई, अब चमचे में लग रहे हैं बस। अब धीरे-धीरे ये सारे अलग हो जाएंगे, आप देख सकते हैं।
ये देखिए मैंने किस तरह से कितना चलाया है इसको। तो आप भी इसी तरह से बनाइएगा, जल्दी बिल्कुल मत करिएगा। तो अब देखिए ये रेडी है। मिठाई की कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं कि मैंने इसको कितना रखा है। आप टेक्सचर इतना ही रखिएगा और अब कर दीजिए गैस को ऑफ। अब क्या करेंगे कि एक बटर पेपर लेंगे, उस पर घी ग्रीस कर देंगे। अगर आपके पास बटर पेपर नहीं है तो आप एक प्लास्टिक टाइप का कुछ ले लीजिएगा, ताकि जब आप कतली बनाएंगे ना तो वो चिपके नहीं। तो अब मैंने ये जो कतली तैयार किया था ना उसको डाल लेती हूँ। ये थोड़े ठंडे हो गए हैं, आप इसको थोड़ा और ठंडा कर लीजिएगा। फिर इस तरह से इसको प्रेस करते हुए kaju को खूब मथेंगे। जिस तरह से आटा को गूंदते हैं ना उसी तरह से इस तरह से करना है, ताकि ये जो टेक्सचर है उसका अच्छा है। तो आप देख सकते हैं कि मैं किस तरह से इसको मथ रही हूँ, इसका एक तैयार कर रही हूँ आटा। ये हल्का थोड़ा गर्म था इसलिए मैं इसको धीरे-धीरे कर रही थी। जब आप इसको थोड़ा और ठंडा करके करेंगे ना तो ये जो बटर पेपर में थोड़े बहुत चिपक रहे हैं ना वो बिल्कुल नहीं चिपकेंगे। तो आप इसको बस अब आटा की तरह बस गूंद लीजिए। तो अब ये रेडी है। अब मैं क्या करूँगी, एक थाली लूँगी, उसमें डालूँगी घी और उसको ग्रीस कर लूँगी ताकि जो मिठाई है ना वो चिपके नहीं। अब जिस तरह से आटा लेते हैं ना हाथ में, उस तरह से इसको ले लेंगे और इसको थाली में रख के हाथों से प्रेस कर लेंगे। अगर आप हाथ से नहीं प्रेस करना चाहते हैं तो आप चमचा की मदद से भी कर सकते हैं, बट हाथ से क्या होता है ना कि ये अच्छे से प्रेस हो जाते हैं, अच्छे से सेट हो जाते हैं। आप यहाँ बेलन से भी कर सकते हैं, लेकिन क्या था कि ये थाली इस तरह से थी तो ये बेलन से इसमें नहीं हो पाया, तो इसलिए मैंने हाथ से इसको प्रेस किया। अब आप यहाँ पे chandi ka parak डाल लेंगे और अब इसको कट कर लेंगे नाइफ की मदद से। आप इसको डायमंड शेप में कट कर लीजिएगा। अगर आप स्केल से कट करना चाहते हैं तो आप स्केल से भी कर लीजिए, बट मैं तो इस तरह से कट कर ली और ये डायमंड शेप में की हूँ। और अब आप देख सकते हैं कि ये kaju katli रेडी है बनकर। आप टेक्सचर देख सकते हैं ना, ये कितना सुंदर लग रहा है खाने में भी, और इसमें कोई भी लम्स नहीं है। तो किन बातों का ध्यान रखना है आपको, सबसे पहले जब आप kaju को पीसेंगे ना तो उसको थोड़ा-थोड़ा करके पीसेगा। इससे क्या होता है कि उसमें मॉइस्चर नहीं आएगा। अगर आप एक साथ पीसेंगे तो उसमें मॉइस्चर आ जाता है, बट इसमें कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है। दूसरा, जब आप kaju इसमें पैन में डालेंगे तो आप इसको हल्का हल्का प्रेस करते हुए पकाइएगा, आप ये मत सोचिएगा कि इसमें लम्स आ जाएंगे। और तीसरा कि आपको इसको कंटिन्यू चलाना है। तो ये देखिए kaju katli बनकर रेडी है। तो इस दिवाली आप भी अपने घर में मिठाई बनाइए शुद्ध, और सबको खिलाइए और कमेंट करके बताइए आपको कैसा लगा। Thank you, like share and subscribe. Happy Diwali.